हेलो दोस्तों, आप लोगों की मेहनत का पैसा सरकार वेस्ट कर देती है। आप लोगों के टैक्स का पैसा सरकार कहाँ उड़ा देती है? इतने अमीर लोग होने के बाद भी भारत में इतनी गरीबी क्यों है? इस तरह के सवाल आप लोगों के दिमाग में जरूर आते होंगे। आपको इन सवालों के जवाब कभी नहीं मिलते हैं, लेकिन आप लोगों को इन सब सवालों के जवाब देश के बजट में मिल सकते हैं, क्योंकि देश के बजट में साफ साफ लिखा होता है कि सरकार ने कितना पैसा कहाँ पर खर्च किया है। आज की वीडियो में हम हाल ही में लॉन्च हुए भारत के बजट के बारे में बात करेंगे कि बजट से हम आम जनता पर क्या फर्क पड़ता है। इसलिए बने रहिए हमारे साथ और वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। चलिए तो सबसे पहले समझते हैं कि बजट बनता कैसे है। दोस्तों, इंडिया का बजट मेनली तीन बातों को ध्यान में रखते हुए बनाया जाता है। पहली, आने वाले साल में भारत कितना पैसा कमाने वाला है। दूसरी, भारत कितने पैसे खर्च करने वाला है। और तीसरी, आने वाले साल में हमारा फोकस कौन से एरिया पर सबसे ज्यादा होने वाला है। इन्हीं तीन बातों को ध्यान में रखकर इंडिया का बजट बनाया जाता है। दोस्तों, 2023 के बजट को बनाने का काम पिछले साल अगस्त 2022 में ही शुरू हो गया था। बजट को बनाने के लिए फाइनेंस मिनिस्टर एक सर्वे निकालते हैं, जिसमें अलग-अलग सरकारी डिपार्टमेंट जैसे रेलवेज, डिफेंस और अलग-अलग सेक्टर से पूछा जाता है कि इस साल आपको अपने डिपार्टमेंट को ग्रो करने के लिए कितना पैसा लगने वाला है। सभी डिपार्टमेंट और सभी सेक्टर अपने होने वाले खर्चे की रिपोर्ट को फाइनेंस मिनिस्ट्री के पास भेजते हैं और फाइनेंस मिनिस्ट्री इन खर्चों को देखते हुए एक अनुमान लगाती है कि इस साल देश की जीडीपी इतने परसेंट से ग्रो होगी। फिर इन दोनों रिपोर्ट्स को टॉप ऑफिसर्स के पास भेजा जाता है। उन ऑफिसर्स के अप्रूवल के बाद ही बजट को बनाने की तैयारी शुरू की जाती है और आखिर में फाइनेंस मिनिस्टर और देश के प्राइम मिनिस्टर दोनों एक फाइनल बजट डिसाइड करते हैं और ये बजट फाइनल होने के बाद हलवा बनाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, इस हलवे को सभी अलग-अलग मिनिस्टर्स में बांटा जाता है और सभी लोग इस हलवे को मजे से खाते हैं। दोस्तों, बजट के अनाउंसमेंट से पहले इसको सीक्रेट रखा जाता है और आप लोगों को जानकर हैरानी होगी कि जिसको भी इस बजट के बारे में पता होता है उन सभी को एक जगह पर लॉक कर दिया जाता है ताकि किसी तरह से भी इस बजट की इंफॉर्मेशन मार्केट में लीक ना हो। अगर बजट की इंफॉर्मेशन पहले से ही लीक हो जाती है तो सभी लोगों को पता चल जाएगा कि इस बार देश अपना पैसा कहां पर खर्च करने वाला है, तो लोग वहीं पर ज्यादा इन्वेस्ट करने लगेंगे जहां सबसे ज्यादा प्रॉफिट होने के चांसेस होंगे। दोस्तों, बजट की अनाउंसमेंट से पहले पब्लिक तक पिछले साल की सभी बातों को सरकार द्वारा बताया जाता है, जैसे पिछले साल देश ने कितना लोन लिया था, पिछले साल कितने परसेंट से महंगाई बढ़ी थी, देश का पैसा कहां पर खर्च हुआ, देश की जीडीपी में कितनी growth हुई, इस तरह की सभी बातों को सरकार द्वारा बताया जाता है। और इसके अगले दिन मतलब कि 1 फरवरी को हर बार देश का नया बजट अनाउंस किया जाता है। दोस्तों, पहले 2.5 लाख से ऊपर कमाने वाले व्यक्ति को टैक्स देना पड़ता था, लेकिन इस बार के बजट में यह रकम चेंज कर दी गई है। अब 2.5 लाख नहीं बल्कि 7 लाख रुपए कमाने वाले व्यक्ति को ही टैक्स देना पड़ेगा। अगर आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।